हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ सब लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आखिरकार वो दिन आ ही गया हमारे क्यू एन ए वीडियो का। जो फ्रेंड्स मेरे सारे यूट्यूब फैमिली के सभी फ्रेंड्स जानते होंगे कि क्यू एन ए वीडियो का हम बहुत टाइम से इंतजार कर रहे थे और हमारे चैनल ने वन थाउजेंड सब्सक्राइबर तो बहुत टाइम पहले ही कंप्लीट कर लिए, लेकिन क्यू एन ए वीडियो नहीं आया। तो फ्रेंड्स, हम लेकर आ चुके हैं अपने चैनल का पहला क्यू एन ए वीडियो। इस वीडियो में मैंने ज़्यादा से ज़्यादा अपने सवालों को उठाया है जो मुझे आपने comment किए थे, और कम्युनिटी टैब में जितने भी comment आए हैं मैंने ज़्यादा से ज़्यादा सवाल उठाने की कोशिश की है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's start. So friends, हमारा सबसे पहला सवाल पूछा है लोकेश सावंत भाई ने। इन्होंने हमसे पूछा है डायनासोर किंग के अलावा कौन सा एनिमे तुम्हें पसंद है? तो लोकेश भाई, अगर मैं आपको डायनासोर किंग के अलावा कोई पसंदीदा एनिमे का नाम बताऊं तो मेरा सबसे ज़्यादा शुरुआती तौर का पसंदीदा एनिमे जो था वो था बेन टेन। और बेन टेन सीरीज़ में मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आई थी बेन टेन की ओमनीवर्स सीरीज़। और बेन टेन में मुझे सबसे ज़्यादा खास क्या लगा जो मुझे डायनासोर किंग के अलावा पसंद था, तो उसका पसंद था मुझे ऑमनिट्रिक्स। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप लोग जानते होंगे कि ऑमनिट्रिक्स एक लेवल ट्वेंटी का डिवाइस है जो ह्यूमंस को किसी और डीएनए में ट्रांसफॉर्म करने के काम आता था। तो मुझे शुरुआती तौर से ही ऐसी साइंटिफिक चीज़ें बहुत पसंद थी। जैसे कि आप जानते हैं डायनासोर किंग में सबसे ज़्यादा वो डायनासोर कार्ड दिखाए जाते हैं। तो डायनासोर कार्ड को हम जैसे ही स्टोन प्लेट्स के साथ स्लाइड करते हैं तो हमारा डायनासोर बाहर आ जाता है। तो इस तरह की कोई टेक्नोलॉजी शायद लेवल ट्वेंटी से भी आगे की टेक्नोलॉजी है। सो इसी तरह की मुझे टेक्निकल चीज़ें बहुत ज़्यादा पसंद आती थी उस एनीमे में। सो फ्रेंड्स, अगला सवाल भी इन्होंने ही पूछा है लोकेश भाई ने। इनका दूसरा सवाल है फुल नेम। तो लोकेश भाई, अगर मैं सही बताऊं तो मेरा पूरा नाम शिवम है, जो मैंने Shivam SLT चैनल पर डाल रखा है। मेरा पूरा नाम शिवम ही है। और इसके अलावा इन्होंने एक सवाल और पूछा है, तुम्हारी एज क्या है? तो लोकेश भाई, अभी फ़िलहाल में मेरी एज सेवनटीन ईयर्स है, मैं सत्रह साल का हूँ अभी। और मैं ये क्या देख रहा हूँ अभी आपने साथ ही साथ एक सवाल और पूछा है। सो, इस क्वेश्चन में लिखा है तुम कहाँ रहते हो? तो भाई मैं रहता हूँ मुरादाबाद में। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन पूछा है हमारे बीस्ट किंग अकीब भाई ने, जो मेरी तरह ही एक यूट्यूबर हैं, ये भी डायनासोर किंग पर ही वीडियोस बनाते हैं। सो, इनका क्वेश्चन है favourite dinosaur in dinosaur king क्या है? तो भाई मेरा डायनासोर किंग का सबसे ज़्यादा फेवरेट डायनासोर है डॉक्टर जी का बनाया हुआ थेरिजिनोसोरस। क्योंकि फ्रेंड्स मैंने सबसे ज़्यादा पहला डायनासोर जो देखा था सबसे बिल्कुल डिफरेंट डायनासोर वो था थेरिजिनोसोरस। क्योंकि मैंने आज तक ऐसा डायनासोर नहीं देखा था जिसके हाथों के पंजे इतने बड़े बड़े हों, बिल्कुल अलग दिखता हो। तो सबसे ज़्यादा डिफरेंट डायनासोर लगा मुझे थेरिजिनोसोरस और मेरा तब से ही फेवरेट डायनासोर है। और ये डायनासोर दिखाया गया था डायनासोर किंग के सीज़न वन के एपिसोड ट्वेंटी एट में। फ्रेंड्स, आपको एक सीक्रेट बात बताऊं, जब मैंने डायनासोर किंग यूट्यूब पर देखना स्टार्ट किया था तो उस समय यूट्यूब पर इतने सारे शो हिंदी में अवेलेबल नहीं थे डायनासोर किंग के। सो उसमें से थेरिजिनोसोरस, फुटावासोरस और अल्फ़ा गैंग का वो जू में ले जाने वाले डायनासोर्स का भी हिंदी में नहीं था और अल्फ़ा मेटल का भी नहीं था। तो उस, उस समय एक टाइम ऐसा आया जब सोनिक पर डायनासोर किंग रीटेलीकास्ट हुआ था हिंदी में। तो उस समय मैंने अपने फ़ोन में जियो टीवी डाउनलोड करके उस पूरी एपिसोड की स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके अपलोड किया था।
और वो कई टाइम कम से कम तीन साल रहा था मेरे यूट्यूब चैनल पर। तीन साल रहने के बाद मेरे जो है चैनल पर अच्छा खासा ट्रैफिक आ चुका था और उसमें million, nine million, ten million ऐसे करके व्यूज़ हो चुके थे। लेकिन उस पर मुझे तीन साल बाद मिला एक कॉपीराइट स्ट्राइक, वो सॉरी दो कॉपीराइट स्ट्राइक मिले थे और सारी वीडियो सस्पेंड हो गई थी, यूट्यूब से हटा दी गई थी। खैर कोई बात नहीं, इस बात को खैर रहने दीजिए। लेकिन ये मैं आपको बताना चाहता था क्योंकि मैंने बहुत टाइम पहले, आप सोचते होंगे कि मेरे पास ये स्पेशल एपिसोड कहाँ से आए, यूट्यूब पर कहीं भी अवेलेबल नहीं थे। और मुझे उस चैनल पर कई सारे दोस्तों ने comment में पूछा था, भाई आपको एक एपिसोड कहाँ से मिले, आप हमें बता दीजिए। सो फ्रेंड्स, आज की आज के क्यू एन ए वीडियो में मैंने रिवील कर दिया है ये एपिसोड मुझे कहाँ मिले थे। तो हमारा अगला comment है लोकेश सावंत भाई की तरफ से। इन्होंने पूछा Dinosaur king में फेवरेट कैरेक्टर कौन सा है। देखो भाई, Dinosaur king का सबसे फेवरेट कैरेक्टर है मेरा मैक्स कैरेक्टर और साथ ही साथ रेक्स कैरेक्टर। इसके अलावा अगला comment देखते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन पूछा है वैभव शर्मा भाई ने। इन्होंने पूछा है shout out please and dinosaur king season three. तो भाई देखो, Dinosaur king season 3 के कुछ एपिसोड तो हमने भी अपने चैनल पर अपलोड कर रखे हैं, जिसमें से आप यूट्यूब पर अगर सर्च करेंगे तो हमारे चैनल में आ जाएगा, या फिर आप हमारी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। हमने पूरे एपिसोड में हालांकि सेम टू सेम कॉपी नहीं करे हैं और ना ही हमें कोई स्क्रिप्ट मिली है। हमने सिर्फ लीक्स के अकॉर्डिंग हमने उसके डेटा को एनालाइज किया। एनालाइज करने के बाद उससे हमें लीक में जो जो इन्फॉर्मेशन मिली है डायनासोर्स की और गोमा से रिलेटेड, और जितनी भी हमें Dinosaur king season 3 से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिली, कुछ हमने कांटेक्ट करने की कोशिश करी Dinosaur king की टीम को, वहाँ से हमें जो इन्फॉर्मेशन मिलती है, और इसी सब इन्फॉर्मेशन के बेसिस पर हम एक एपिसोड को क्रिएट करते हैं। और भाई हमें आपको एक बात और बतानी है कि Dinosaur king की कोई भी ऑफिशियल वेबसाइट पर उसकी एपिसोड्स की स्क्रिप्ट नहीं होती है। अगर आपको कोई यूट्यूबर कहता है कि हमें Dinosaur king season 3 के एपिसोड्स की स्क्रिप्ट मिल गई है, तो भाई वो झूठ बोल रहा है, हमें कोई स्क्रिप्ट नहीं मिली। मैंने आज तक अपनी कोई वीडियो में ये नहीं कहा है कि मुझे किसी भी एपिसोड की स्क्रिप्ट मिली है। भाई देखो, आप समझने की कोशिश करो, अगर एपिसोड के क्रिएटर अपने चैनल की, अपने मतलब एपिसोड की स्क्रिप्ट ऑफिशियली वेब पेज पे अपलोड करेंगे तो उसके रिगार्डिंग तो लोग एपिसोड तो क्रिएट कर ही देंगे, और इन सब चीज़ों से शो मेकर्स को लॉस ही तो होगा, कोई प्रॉफिट तो होगा ही नहीं, क्योंकि मेन स्टोरी लाइन तो ऑनलाइन सबको शेयर हो जाएगी और सब उस बेसिस पे स्टोरी क्रिएट कर देंगे, तो उससे कोई शो को कोई ना रेवेन्यू अर्न होगी ना प्रॉफिट होगा। तो इस कारण उसे जो है ऑनलाइन स्क्रिप्ट अपलोड नहीं करते हैं। सो फ्रेंड्स, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपसे कोई यूट्यूबर कहता है कि भाई मुझे Dinosaur king season 3 की ऑफिशियल चैनल पर स्क्रिप्ट मिल चुकी है Dinosaur king season 3 की, तो आप उस पर बिल्कुल भी यकीन ना करें, क्योंकि ये सब फर्जीवाड़ा है। फ्रेंड्स, आप छोड़ दीजिए इन सब चीज़ों को। तो फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या आया है। तो हमारा अगला क्वेश्चन पूछा वायरल हरपाती भाई ने। इन्होंने हमसे पूछा है dinosaur king season 3 episode 3। तो भाई Dinosaur king season 3 का एपिसोड 3 हम अपलोड करने वाले हैं, कल या परसों में मैं अपलोड कर दूंगा, क्योंकि फ्रेंड्स उसकी जो है लीक्स के अकॉर्डिंग हमें कुछ डेटा मैच करने में थोड़ी प्रॉब्लम आ रही है, तो इस कारण हमें उस पर थोड़ा डिले हो रहा है। लेकिन फ्रेंड्स मैं कल या परसों पक्का अपलोड कर दूंगा। तो फ्रेंड्स अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन है सोनिया सिंह की तरफ से। इन्होंने लिखा है you are my favourite friend. तो thank you Sonia ji.
इतना अच्छा comment करने के लिए। तो फ्रेंड्स आगे देखते हैं और क्या comment आए हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन आया है रोहन क्वाजी भाई की तरफ से। इन्होंने लिखा है भाई top ten most powerful dinosaur पर वीडियो डालो ना। तो thank you भाई, आपने बहुत ही अच्छा टॉपिक सजेस्ट किया है। मैं इस बारे में वैसे सोच रहा था कि डायनासोर के सबसे ज़्यादा मोस्ट पावरफुल डायनासोर पर एक वीडियो डालनी चाहिए। और मैं एक बात और सोच रहा था कि डायनासोर के टेरी वर्सेस स्पाइनी और ब्रोंटिकस वर्सेस एकोचारिया। तो फ्रेंड्स आप बताइए अगर आपको इस तरह का कंटेंट पसंद आए तो मैं इस पर वीडियो क्रिएट कर सकता हूँ। आप मुझे comment करके बता सकते हैं आपका ये फेवरेट कंटेंट है अगर तो। तो फ्रेंड्स इस बारे में तो आप मुझे comment करके बताएंगे तो ही मैं अच्छा सजेस्ट कर पाऊँगा कि वीडियो क्रिएट करनी है नहीं करनी। तो फ्रेंड्स प्लीज़ comment ज़रूर करके बताएं। तो देखते हैं फ्रेंड्स अगला comment क्या आया है। तो अगला हमारा ताज़ा ताज़ा comment आता है अनुप रस्तोगी भाई की तरफ से। इन्होंने लिखा है dinosaur king who strong and who no strong, T rex और टेरी। तो भाई टी रैक्स और टेरी में अगर देखा जाए कौन सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो भाई देखो समझने की कोशिश करो, टी रैक्स जो है वो टेरी है और टेरी ही टी रैक्स है, क्योंकि फ्रेंड्स टेरी जो है वो टी रैक्स की प्रजाति से ही बिलोंग करता है। और अगर आ, अगर आपने सीज़न टू का एपिसोड देखा होगा तो जब डॉक्टर जी टी रैक्स को नीचे लेके आते हैं बैकलैंडर से, तो उस समय वो गैब्रो उसके सामने होता है, तो उस समय वो कहता है टिरानोसॉरस रैक्स, यानी टिरानोसॉरस रैक्स यानी टी रैक्स, टेरी, टेरी ही टी रैक्स है भाई। तो आई I am sure कि आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। तो अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन आया है फन विद विक्रम भाई की तरफ से। इन्होंने लिखा है ग्रेट, इतनी अच्छी एक्टिंग आपको दूसरी लैंग्वेजेस में बनने वाली फिल्म्स को डब करना चाहिए। तो thank you भाई, आपको हमारी डबिंग इतनी पसंद आई। हमने dinosaur king season two का फेथ ऑफ कॉस्मोस्टोन हिंदी में डब किया। फ्रेंड्स अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं, पूरा एपिसोड हमने अपनी हिंदी लैंग्वेज में डब किया है। सो फ्रेंड्स आपसे मुझे बहुत अच्छा लगा, आपसे comment पढ़ के मुझे बहुत खुशी हो रही है कि आपको हमारी वीडियो इतनी पसंद आ रही है हमारी डबिंग की। और फन विद विक्रम भाई को मैं तहे दिल से शुक्रिया करता हूँ इतना अच्छा comment करने के लिए कि भाई आपने इतना मेरा दिल खुश कर दिया, वाकई में इतना बहुत अच्छा comment किया है। मेरी आज तक यूट्यूब की जर्नी में मुझे इतना अच्छा comment नहीं आया। Thank you भाई। अगला comment देखते हैं। तो हमारा अगला comment आया है एम डी अनहब अखीब ओही भाई की तरफ से। इन्होंने लिखा है will the real dinosaur king season three come on T V R YouTube. तो देखो भाई dinosaur king season three का ऑफिशियल release date तो मुझे भी अभी तक नहीं मिला है, लेकिन मैं इतना अंदाज से कह सकता हूँ कि dinosaur king season three twenty twenty one में आ सकता है या ट्वेंटी ट्वेंटी टू में आ सकता है, क्योंकि फ्रेंड्स अभी एनिमेशन को क्रिएट करने में सब चीज़ों में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है और टाइम भी लगता है। तो फ्रेंड्स आप वेट कीजिए, जब तक डायनासोर किंग नहीं आ रहा तब तक आप हमारी वीडियो को देख के एंजॉय कीजिए, जब और जब वो आ जाएगा तो हम भी एंजॉय करेंगे। तो फ्रेंड्स आपसे अनुरोध है कि आप तब तक थोड़ा वेट कीजिए। मैं पक्का अनुमान नहीं कह सकता, लेकिन जब भी हमारे पास रिपोर्ट आती है dinosaur king season three की ऑफिशियल release date की, तो हम उस पर वीडियो ज़रूर क्रिएट करेंगे। सो प्लीज़ आप सब अभी वेट कीजिए। तो हमारा अगला क्वेश्चन आता है नाइम अनवर भाई की तरफ से। इन्होंने पूछा है how old you are, favourite YouTuber कौन है और ग्रैंडफादर हैं या नहीं तुम्हारे।
और फेवरेट गेम के बारे में पूछा है। तो भाई देखो, मैंने अपनी वीडियो के स्टार्टिंग में बता दिया था, मेरी एज अभी सेवनटीन ईयर्स है। और मेरा फेवरेट यूट्यूबर Dinosaur king के बारे में तो मैं कह नहीं सकता, क्योंकि देखो भाई जब मैंने अपना यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया था उस टाइम Dinosaur king टॉपिक पर कोई भी वीडियो नहीं बनाता था, और जितनी वीडियोस थी वो सब पुराने यूट्यूबर्स की थी, वो मतलब उन्होंने छोड़ ही दिया था एक तरीके से, Dinosaur king पर कोई वीडियो नहीं बनाया था। उस टाइम मैंने Dinosaur king पर न्यू स्टार्टअप किया था। मेरे साथ एक भाई और थे, बीस्ट किंग अकीब भाई, उन्होंने भी मेरे साथ ही साथ स्टार्टअप किया था। और अभी मेरा कोई फेवरेट यूट्यूबर अगर मैं देखा जाए तो मैं Dinosaur king फील्ड में तो नहीं है, लेकिन बेन टेन की फील्ड में है। मेरा जो फेवरेट यूट्यूबर है वो है हीरो टाइम के। आप अगर चाहें तो मैं आपको उनका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप देख सकते हैं, और आप यूट्यूब पे भी डायरेक्ट सर्च करके देख सकते हैं। और इन्होंने पूछा है ग्रैंडफादर है या नहीं तुम्हारे, तो देखो भाई मेरे ग्रैंडफादर तो अभी फ़िलहाल है नहीं। और इन-, उन्होंने पूछा है फेवरेट गेम, तो फेवरेट गेम कहा जाए तो मेरा सबसे ज़्यादा फेवरेट गेम है फ्री फायर, जिसे मैं सबसे ज़्यादा खेलता हूँ अपने फ़ोन में। और अभी एग्ज़ाम टाइम में थोड़ा कम कर रखा है, लेकिन मैं सब सबसे ज़्यादा खेलता हूँ। फ्रेंड्स आप मुझे बात बताइए, अगर आपको फ्री फायर की वीडियोस क्या पसंद है? अगर मैं अपने चैनल पर फ्री फायर का भी कुछ कंटेंट अदर से एक चैनल क्रिएट करूँ जिसमें आपको मैं फ्री फायर की वीडियोस अपलोड करके मतलब एंटरटेन करूँ, तो आपको क्या पसंद आएंगे, आप मुझे बता सकते हैं। मैं उस पर सोच रहा हूँ कुछ एक गेमिंग चैनल भी होना चाहिए, उस पर टाइम बहुत अच्छा स्पेंड होगा, बहुत ज़्यादा फन, फन होगा, मज़ा आएगा, वो बहुत ही ज़्यादा, मैं आपको कैसे एक्सप्लेन करूँ, मतलब बहुत ज़्यादा मज़ेदार रहेगा उसकी भी जर्नी। तो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आए गेमिंग चैनल तो आप मुझे comment करके बता सकते हैं कि आपको फ्री फायर की वीडियो देखनी है हमारे चैनल पर, सो मैं उसके लिए एक अदर से चैनल क्रिएट कर दूंगा और उसका लिंक भी आपको दे दूंगा। तो फ्रेंड्स अगला comment देखते हैं किसकी तरफ से आया है। तो हमारा अगला comment आया है आदित्य गेमर भाई की तरफ से। इन्होंने पूछा है ब्रो ये टीवी पर कब रिलीज़ होगा, I am so excited, time क्या होगा, कौन से चैनल पर होगा और कब से टीवी पर रिलीज़ होगा। तो देखो भाई टाइम का तो मैं नहीं कह सकता क्योंकि टाइम रैंडमली सेट होता है। जब भी शो मेकर्स कोई अपना शो अपने चैनल पर रिलीज़ कर, मतलब रिलीज़ करते हैं, दिखाते हैं, तो उन्हें कोई टाइम लिमिट नहीं मिलता, वो अपने हिसाब से टाइम लिमिट सेट नहीं कर सकते। उनको जो खाली टाइम मिलता है वो उस टाइम में शो को टेलीकास्ट करते हैं। और कौन से चैनल पर आएगा तो भाई देखा जाए तो अभी फ़िलहाल ये कार्टून नेटवर्क पर भी आ चुका है, निकलोडियन पर भी आ चुका है, हंगामा पर भी आ चुका है और सोनिक पर भी आ चुका है Dinosaur king. तो भाई इसका कोई फिक्स चैनल नहीं है, लेकिन अगर मैं अपनी राय से बताऊं तो ये निक चैनल पर आ चुका आ सकता है। वैसे नाइन्टी परसेंट चांसेस है निक चैनल पर आने के। और कब से टीवी पर रिलीज़ होगा तो भाई देखो इसकी ऑफिशियल release date तो अभी कहीं पर भी नहीं है, ना ही किसी यूट्यूबर को मिली है, लेकिन इतना हम अंदाज से कह सकते हैं कि 2021 में आ जाएगा भाई, आप टेंशन मत कीजिए। तो हमारा अगला comment आया है लोकेश सावंत भाई की तरफ से। इन्होंने पूछा है बेस्ट या टॉप कमेंटर कौन है। तो लोकेश भाई अगर सही बताऊं तो सबसे पहले बेस्ट कमेंटर की तो मैं कह नहीं सकता, क्योंकि मेरे लिए जितने भी comment आते हैं वो सारे बेस्ट होते हैं, क्योंकि मेरी यूट्यूब फैमिली के सभी फ्रेंड्स मुझसे बहुत प्यार करते हैं। और अगर टॉप कमेंटर की बात की जाऊँ तो एक तो वायरल हरपाती भाई ने किया है टॉप comment, सबसे पहला comment मुझे उनका आया था और सेकंड नंबर पर मुझे आपका comment आया था।
और बाकी का मुझे याद नहीं क्योंकि यूट्यूब स्टूडियो पर ज़्यादातर comment की टाइमिंग नहीं दिखाई जाए। तुम dinosaur king season three trailer कैसे जानते हो प्लीज़ बता दोगे तो कुछ हो जाएगा, प्लीज़ रिप्लाई और साथ में अभी रिप्लाई करो। तो दोस्तों ये तो बाकी में बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा है और इस क्वेश्चन का मैं सोच रहा था एक वीडियो बनाने का, एक सेपरेट वीडियो, क्योंकि भाई ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जा रहा था comment कर करके, कई सारे दोस्त पूछ रहे थे और सबको एक सेपरेट रिप्लाई देना मुश्किल है, तो इस वीडियो में कवर कर देता हूँ। देखो भाई, मैं Dinosaur king season 3 के कार्ड्स की लीक मुझे डायरेक्ट नहीं मिली थी, मैंने जो है बहुत ही ज़्यादा डीप सर्च किया था Dinosaur king के बारे में और डीप सर्च करते करते मुझे कुछ ईमेल आईडीज़ भी मिली थी, वहाँ पे मैंने कांटेक्ट करने की कोशिश की लेकिन फ़िलहाल वहाँ से कोई रिप्लाई नहीं आया। तो वहाँ पे मुझे कुछ रिसर्च के दौरान मुझे कुछ ऐसी चीज़ें मिली जहाँ पे उनका कोई एक डॉक्यूमेंट फाइल मिली जहाँ पे कुछ Images थी और Images फाइल में एक वहाँ पर इनका एक ऐसा डोमेन था जहाँ पर ये सारी इन्फॉर्मेशन रखते थे, या फिर कहूँ एक ऐसा वेब पेज जो सर्च इंजन में नहीं आ रहा था, बहुत ज़्यादा डीप सर्च करने के बाद मिला था। और फ्रेंड्स सॉरी, मैं आपको उसका यूआरएल रिवील नहीं कर सकता कॉपीराइट रीज़न की वजह से, हो सकता है वो कॉपीराइट सेंड कर दें, क्योंकि बहुत ज़्यादा ईमेल सेंड करने के बाद उन्होंने मुझे ये अपलोड करने की परमिशन दी थी। सो सॉरी फ्रेंड्स, मैं आपको उसका यूआरएल रिवील नहीं कर सकता, लेकिन मैं इतना कह सकता हूँ आप Dinosaur king की अगर बहुत ज़्यादा डीप रिसर्च करेंगे तो आपको हो सकता है कि वो वेब पेज मिल जाए जहाँ पर Dinosaur king season 3 के कार्ड्स की लीक रखी हुई है। मैं आपको इतना ही बता सकता हूँ फ्रेंड्स, सॉरी, क्योंकि कॉपीराइट की वजह से हम यूट्यूबर ज़्यादा नहीं बता सकते कि उन्हें इन्फॉर्मेशंस कहाँ से मिलती हैं। तो फ्रेंड्स ये हमारे चैनल का लास्ट comment था। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर सकते हैं। फ्रेंड्स अगर आप Dinosaur king season 3 की लीक से बने हुए सीजन 3 के एपिसोड देखना चाहते हैं तो आपको स्क्रीन पर चार वीडियो शो हो रही होंगी, आप इसमें से वीडियो पर क्लिक करके देख सकते हैं। सो फ्रेंड्स हमारी अगली वीडियो होने वाली Dinosaur king season 3 का एपिसोड 3। मिलते हैं अगली वीडियो में। ओके।